हालो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जैसा कि आपको पते हैं कि हमने हम यह पूर्पूर के द्वारा कंड़क करवाएगे जो भी एक्जाम है तो जो प्रिविस एर कोश्चन की जो हमने सीरिस शुरू किया जो ग्रफी जो सब्जैक्ट है उसकी तो उसके तहित जो है second वीडियो में आपके साथ जो discuss करूँगा तो उससे पहले हम 32 कोश्चन जो हम first वीडियो में discuss कर चुके हैं तो इसमें जो हम 20 कोश्चन discuss करने वाले हैं तो बाकी अगर आपको लगता है कि मैं थोड़ा डिटेल में ना बता के वीडियो को जल्ली खतम करें क्योंकि जो फर्स्ट वाला वीडियो था वो थोड़ा लंबा हो गया था तो आप कमेंट कर सकते हो तो बाकी अगर इसी तरह आपको सही लगता है तो आप उसके लेवी कॉमेंट कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं जैसे कि फर्स्ट कोशन है कि विशप का उस्तम हाइडल पावर रोंग टोंग स्थीट है तो यह जो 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 ग्रफी में कोशन पुछा गया था लेकिन जो इमाचल परदेश में स्थीट है तो औप्चन सी तो इससी मिलता थूलता मतलब जो हई डल पावर प्रोज़ेक्ट है जो कि है शौंग टोंग तो जो हो उट तो यह और उप्चन एंसर option c.e. तो उसके वार जो next day dr discuss करते है कोछन कि कौन सा एक परंपरागत उर्जश्ट्रोत है तो जो परंपरागत उर्जश्ट्रोत है वह एक वह आप option देखritis लगा सकते कि ज्वारी और जब होतापी और जाón चोन जो मतलब एक दूसरे से मिलते हैं बाकि जो बायो मास एनर्जी है यह जो है गैर पराम परागत उर्जा श्तोरत है तो option d यहां पर right answer होगा बाकि बता दूँ मैं आपको कि जो बायो मास एनर्जी है जैफ सहीत उर्जा क्या होती है तो यह जो होता है कि जो मतलब जीव है जो मर गे होते हैं कि मतलब हाली में जीवों से जो मतलब हमें पदार्थ मिलते हैं जीवों से मतलब पेड़ फूधों से हैं कि मतलब जो उनसे जो में पडार्थ मिलते हैं तो उन्हें हम जैब सभीता जैब सहीती और्जा या फिर वायवमैसअनर्घी बोलते हैं कि जैसे अ परांपरागत एनरजी श्त्रोत है ये और यहां पर राइट अंसर होगा तो एक बार और बता दूँ कि जीवित मतलब जीवो अत्वाहाली में जो मतलब जो मर गये होते हैं तो उनसे जो मतलब प्राप जो पदार्थ होता है उनिसे जो हम मतलब इन्धन के रूप में यूज करते हैं उसी को जैब सहीता उर्जा बोलते हैं मतलब जीवो से मतलब यहां इंसानों से नहीं है कि मतलब जीवो से मतलब यहां पेड़ पोदो से हैं तो उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं कि निमलकित में से कौन सा बात में सबसे बड़ा कोलक्षेतर है तो जो रानी गंज है जो कि पश्चिम बगाल में जो जगा है रानी गंज तो यह जो है सबसे बड़ा कोलक्षेतर है तो अंगरी जो के टाइम से यहाँ पे जो कोले का खनन किया जाता था तो उसके बाद नेक्स बात करते हैं कि कौन सा केरल में स और इता है लेकिन जो सबसे जासे जयादा परुचोर मात्रा में व क्या 갈ए में व क्या है जाता है मेड़ा गासकर जो इस हिंद मास ही तो शबसे बड़ा त्वीप है तो मतलब में परोके झाकर में भारत अवर्ग जाता है और जू मतलब महाधीब अफ्रीका तो उसमें भी काफी ज़य। यह पाय जाता है। उसके बाद बात करते हैं कि यहांपर जो option D से ही है तो उसके बात करते हैं कि कौह सा भोमिग ग्रह हैं। भोमिग ग्रह मैं आपको बता दूँ कि उन ग्रह लिए को कहते हैं। कि सबसे पहले तो आप जान लीजे कि अंत्रिक ग्रह कौन से होते हैं तो जो अंत्रिक ग्रह होते हैं आपको बूद्ध है जो उसके बाद शुक्कर है मतलब करमानुसार मैं आपको बता रहा हूं उसके बाद प्रित्वी है उसके बाद मंगल है ठीक है तो यह जो चार ग्रह ह इससे हम बोलते हैं कि अंत्रिक ग्रह और जो ये चारों अंत्रिक ग्रह है इनको भोमिक ग्रह बोला जाता है भोमिक ग्रह इसलिए बोला जाता है क्योंकि जो पेक्षाक्री जो बचे चार ग्रह है मतलब उनके मुकाबले सूर्य के थोड़ा नजदीक है और जो मतलब ये बने हुए है ये मतलब काफी जिन उन पदार्थों से बने है उन दातुएं से बने है उन मतलब चटानों से बने है कि जिनका गंता बहुत जाद है तो इसलिए इने बोमिक ग्रह का जाता है तो यहाँ पे तो जो अंतरी ग्रहों में से एक बुद्ध यहाँ है तो यह जो है इसका राइट अंस रहे कि कौन सा बोमिग ग्रह है तो याद रखिएगा कि बुद्ध शुकर और पृत्वी मंगल तो यह चार जो ग्रह आंत्री ग्रह है और इन ग्रह हों कोई बोमिग ग्रह का आ जाता है ठीक है तो उसके बाद पृत्वी कब सुरह से अपनी अधिक्तम दूरी पर होती है तो यह जो अपनी अधिक्तम दूरी पर होती है तो चार जुलाई को होती है तो चार जुलाई को अधिक्तम दूरी पर होती है तो इसे एक नाम भी दिया जाता है अप्शोर का नाम दिया जाता है जब यह सबसे ज् मतलब पृत्वी जो है सूर्य से सबसेधिक दूरी पर होती है तो आपको यह मालूम होगा कि एक टाइम ऐसा आता है कि जैसे यहाँ पर सूर्य है तो यह बीच में सूर्य है तो यहाँ पर पृत्वी है तो एक टाइम आता है कि पृत्वी यहाँ होती है क्योंकि जो पृत्व है और गुलाई में करती है और अंडाकार ब्रीथ में करती है तो अध्याइम होता है कि यहां पर जो पृत्वी है वह सूर्य के सबसे नजदीक है तो बाइक होता है कि जो पृत्वी है वो सूरे के सबसे दूरी पे हैं तो लेकिन जो सबसे ज़्यादा दूरी पे होती है वो चार जुलाई को होती है तो मालनो जिसे की अप्षोर बोला जाता है और एक होता है की उप्षोर तो एक उप्षोर का नाम दिया जाता है तो उपसोर जो होता है वो तीन जनवरी को होता है तो तीन जनवरी को जो है वो पृत्वी है वो सूरे के सबसे अधिक नजदीक होते हैं से दोई कोशन ये पूछेजाते हैं तीजनर्वरी को उपसोर की पृत्वी सबसे नस्दीक狂ती आ है और चार जुलाई को अपसोर की पृत्वी और सूरे के विच जो दूरी है वो अधिकतम होती है ठीक क्याओं बाकि यहीं पूजा जाएगा कि कितनी दूरी ए ironically क्रोड में होती है काफी क्रोड किलो में का उसके बाद सम्तल परा के साथ मेगमा का अंत्रवेधन पता जो मैं आपको बता दूँ की सम्तल पराब मीगमा क में अंत्र वेदन कहलाता है वो बैथुलित कहलाता है और उसके बात करें सम्तल तल के साथ अंत्र वेदन तो सम्तल के साथ कहलाएगा लैखरी टो आप मैं पुछा संस्थन तल के साथating aर्ट कहाता है nella किलोमेटर अंदर या फिर घहराई में ही जब फैल जाता है तो अंदर या अंदर तो उसके बाद जो है मतलब एक गुम्बदाकार में अपनी जो शेप है वो बना लेता है तो बाकि ये ग्रेनाइट का बना होता है और उसके बाद जो लैकोलित है तो ये वह मैं आपको बताऊं जो लेखो लिता है अगने चटानों का बना हुआ हुआ होता है और बैथो लिता है जो ग्रेनइट चटानों का बना हुआ होता है तो वाकी फिलाल कि लिए अगर आपको समझ़ा है तो इतना ही वाकी काफी बुक्स में डिटे All इतामें świat पारे में जैसे क चीज़ें उसके बात करते कि सिस्मोग्राफिक किसका अधियन है तो जो सिस्मोग्राफिक है वो बुकम्पो का अधियन है तो option d यहां पे राइट अंसर होगा बागी मैं आपको बता दू कि अगर आपको डिटेल में नहीं पढ़ना चाते हो आप सिर्फ खाले आपको अंसर स बात क нес की बात करते हैं। तो ग्रे नाइट के तो ग्रे नाइट ये पूछा जाता है। इसके बात करते हैं। और जो आपको पता है कि जो एश होती है, वो राक होती है, वो ग्रे कलर की होती है, तो जो कि अगनी सही बनी होती है, तो इस तरह आप कभी नहीं बूलोगे, क्योंकि ट्रिक भी कभी ना कभी ऐसा नहीं की काम आती है, क्योंकि एक टाइम ऐसा आता है कि आप ट्रिक बूल जा एसा है लेकिन कहीं ना कहीं मतलब काफी चीज़ें जो ट्रीक से याद रहाए जाए जाते हैं क्योंकि आपने देखा होगे कि यूपास पर एंट भी मैक्सिम्म जो है मतलब ट्रीक से भी काफी जाधा चीज़ें याद करते हैं तो बकि अपना अपना सभी का तरीका याद करने का उसके बाद नेक्स्ट करतेगी स्मुद्री जल का अवर्ती संचिलन कहलाता है तो जो मतलब प्रियोडिक मूवमेंट कल भी हमने पढ़ाता तो यह जो कहलाता है जवार बाटा कहलाता है ओप्शन यहां पर रैट अंसर होगा तो जوार बाटा जो है मैंने कल के वीडियो में पढ़ाया कि कितने टाइम के अंतरहल में ज्वार बाटा के वीच में आता है तो आप कमेंट करके जूरूर बताइए उसके बाद बात करते हैं कि भूवद सागर है मतलब लैंड लोक सागर है कि जिसका जो मतलब चारो तरफ जमीन से गिरा हुआ उसे कि कौन सा है तो इन में से तो इन में से जो अराल सागर है एक्चुल में जो है कि सागर नहीं है तो मतलब एक जील है तो option सी यहाँ पे right answer है तो वीडियो लंबी हो जाते तो इस वज़ा से मैं खाली इस में 20 question ही discuss करूँगा तो उसके बाद बात करते कि कौन सा एक deep नहीं है तो deep जो है वो आपको greenland और island तो पता है कि एक deep है बाकी जो confusion create हो सकती है वो क्यूबा और Sweden में हो सकते है क्योंकि आप बोलोगे कि क्यूबा देश है क्योंकि अभी आपको क्यूबा से related आगे question भी देखने को मिलेगा तो क्यूबा तो क्यूबा एक जो है कि एक deep ही है तो जो कि कैरीविं सागर में स्थीत है तो जो Sweden है वो एक deep नहीं है तो ठीक है क्यूब एक डवीपय देश है तो इस बज़र से इसका अंसर क्यूबा नहीं हो सकता है तो स्वीडन यहां पर राइड अनसर है उसके बाद नेक्सट बात करते कि उजेख अधिक सपस्ट है या पर वह अंसर करें उस और ओजर करते हैं उसके बात करते हैं है समुदृ स्मीर बनते है इसके दराओ सेज़ा dense तो आपको मालूम होगा कि समुद्री समीर मतलब जो समुद्री हवाई है वो कब बनती है तो अभी हाली में भी एकोशन पूछा गया था तो दिन के समय बनती है तो दिन के समय बनती है तो अगर आप इसे अच्छे से याद रखना चाते है तो मैं आपको बता ही दूँ क्योंकि अगर फैक्ट आपको मतलब आपने सुना होगा या पढ़ा होगा तो आपको याद रहा जाएगा कि दिन के समय जो है वो समुद्री समीर बनते हैं तो दिन के समय जो यह है वो इसलिए बनते हैं क्योंकि जो दिन के समय ग्रिशम रितु म जो मतलब जल के पेक्षा जो मतलब स्थल है वो जल्दी गरम हो जाता है और जल्दी गरम होने के वज़ासे जो वहां के आसपास के जो हवाई हैं वो भी जल्दी गरम होके उपर उठती हैं तो दिन में जो हैं वो समूदरी समीर चलता है ये कारण भी और भी कारण है लेकिन आप इस फैक्ट को याद कर लीजिए आपको याद रहेगा उसके बात करते हैं कि ब्रिष्टी चाया प्रभाब किसे स्वंदीता तो ब्रिष्टी चाया प्रदेश भी इसे बोला जाता है ब्रिष्टी चाया प्रभाब भी इसे बोला जाता है तो यह जो ब्रिष्टि चाया प्रदेश या प्रभाब है तो यह एक ऐसा क्षेत्र होता है कि जहां पर बारिश नहीं होती है लेकिन अगर आपने मतलब पढ़ी होगी जोगरफी तो आपका मानना यह होगा कि जो दक्षिन पश्री मानसुन है तो मतलब वो तो वहां पर बारिश करता है लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि जो काफी बार ऐसा होता है कि जो मतलब जो बिदर वाला क्षेत्र है तो वहां पर बा बारिष्या वह अपनी डलान के इस तरफ ही कर देती है तो मतलब अपनी नमी जो सारी है वह डलान के इस साइड ही छोड़ देती है तो बाकी जो मतलब यहां पर क्योंकि आपको पता है कि जो पश्मी गाट है वो मतलब एक पाड़ी एरिया ही है मतलब ढाला है तो दोनों तो आपको पता है कि जो परवतिया वर्षा से स्वंदीत है क्योंकि जो परवत के एक तरफी जो हवाय हैं वो सारी नमी छोड़ देते हैं वर्षा कर देती है तो इससाब यहां पर प्रिवजन पर दूशन है जिनके करण अमल्या बर्षा होती है तो यह जो दोनों पर दूशन है क्योंकि जब मतलफ्लिंधन जलता तो एदिоп लीगता है तो बाकि यहाँ पर एक ही दे रखाय सल्फर डाय उक्साइड और दूसरा है नाइट्रोजन उक्साइड यह दूनों प्रेवन प्रदूशन अमले वर्षा के लिए जिम्मेवाल होते हैं उसके बाद बात करते हैं कि टकला मकान रेगिसान सीता है तो अगर आपने कल का वीडियो देखा हो अगर नहीं देखा तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर आप अभी वीडियो में देख सकते हो जाके अभी एकनोमिक्स की भी हमने सीरीज शुरू की ह तो मैं प्लेइलिस्ट कर दूँगा जब 3-4 वीडियो बन जाएंगे जितना कबर हो सकेगा करेंगे तो टकला मकान रेगिसान सीता है जो टकला मकान मैंने आपको कल भी बताया था कि यह जो सबसे बड़ा सितोशन सबसे बड़ा सितोशन रेगिसान है उसके बाद ऑप्शन D मतलब चीन में स्थीत आ जो की ठीक है जो सबसे बड़ा मतलब सिटोशन रेगिस्ताना है सबसे ठंडा रेगिस्तान है तो झेंजल के प्ठीगकर में जाता है मतलब याद रखने के लिए में बता रहा हूं आपको उसके बाद बात करते हैं कि भेड परदान करते हैं तो बेड आप यहां पर जो मतन यहां पर परदान करते हैं तो उप्शन यहां पर राइट अंसर है बाकी मैं ने ज्यादा नहीं इसके बारे में मतलब सर्च नहीं करा क्यूंकि यहाँ पे अंसर की में इसका अंसर माटन ही था उसके बाद बात करते हैं कि क्यूबा सरवादी की उत्पादेक है तो क्यूबा जो सरवादी की उत्पादेक है वो शक्कर का है तो एक चीज़ और बता दूँ क्यूबा को है वो शक्र का कटोरा है चिनी का कटोरा भी क्यूबा को ही कहा जाता है ठीक है उसके बाद बाकी जो है जो उसके बाद ये कोर्शन है बाकी जो बचे कोर्शन मतलब मैं आपको अगले वीडियो में डिसकस कर दूँगा यह होगा कि मैं हर रोज मतलब वीडियो ले मैं दोनों के question लेके आऊँगा और फिर उसके बाद कुछ मैच पीजी के के और उसके और पोल्टीकल के दोनों तो अगर मतलब अच्छा response मिलता है तो मैं वीडियो जो बनाऊँगा बाकी अगर आपकी किसी भी तरह की कोई कुछ suggestion करना हो तो आप कर सकते हो तो इस वीडियो में इतना ही धन्यावाद